अरे, मैंने कहा ना, मेरे पास नहीं है sande ka tel. चलो जाओ, आगे जाओ। अंकल प्लीज, मुझे पता है आपके पास है, आप बस एक शीशी मुझे दे दो। मैं मना कर रहा हूं कि नहीं है मेरे पास sande ka tel, तो फिर क्यों जिद कर रहे हो? और तुमसे किसने कहा कि मेरे पास sande ka tel है, तुम्हें कैसे पता? अंकल सब जानते हैं, किसी ने आपसे लिया था तो उसी ने मुझे बताया है ना कि आपके पास मिल जाएगा, और यह भी बताया था कि 800 का मिलेगा, आप 800 की शीशी देते हो। अच्छा, तो तुम्हें सब मालूम है। शक्ल से तो बड़े मासूम लगते हो, शक्ल देखकर तो नहीं लगता कि तुम्हें कुछ पता भी होगा, लेकिन फिर भी तुम अभी छोटे हो, क्या करोगे तेल का? क्या अंकल, आपको मैं बच्चा लग रहा हूं? दाढ़ी मुझे आ गई है मेरी, देखो। और वैसे भी मेरा कितना बड़ा कितना बड़ा हूं मैं, आपको क्या पता? अभी पिछले महीने ही मैं 18 साल का हो गया हूं। हाँ वो तो मुझे दिख ही रहा है, तुम कितने बड़े हो चुके हो। बेटा, मैंने धूप में बाल सफेद नहीं किए, उड़ती चिड़िया के पर गिन लेता हूं मैं। चल पकड़ अब ये शीशी और ला हजार रुपए। हजार रुपए? पर आपने तो दूसरे लड़के को 800 की दी थी। तुम अभी छोटे हो, अब हजार में लेनी है तो बोल, नहीं तो जा यहां से, चल टाइम ना खराब कर। ओ अच्छा अंकल, नाराज क्यों हो गए? ये लो हजार रुपए और एक शीशी दे दो। हाँ हाँ ये ले, पकड़ शीशी। मालूम है ना कैसे लगाते हैं ये? लड़के ने बड़ी अकड़ी हुई गर्दन को जोर से झटका देते हुए कहा, हाँ हाँ अंकल, सब मालूम है मुझे, और वो भी अच्छी तरह से। गूगल से तो आजकल सब कुछ पता लग जाता है।
Oh yeah.
हाँ मालूम है मालूम है, तुम्हारे फोन और इंटरनेट सबका बेड़ा गर्क कर दिया है इसने। अरे बिट्टू, कहाँ है तू? हाँ भाई दीपू, क्या हुआ? बिट्टू यार, मुझे sande ka tel मिल गया है, क्या बताऊं बड़ी मुश्किल से मिला है। अरे वो खूसट तो दे ही नहीं रहा था। अब एक काम कर, जल्दी से ना बबलू और लक्की को मेरे घर पे ले आ। आज घर पे कोई नहीं है, मम्मी मासी के यहाँ गई हुई है। तो एक काम कर, सबको जल्दी से फोन कर और बोल दे मेरे घर आने के लिए। फिर चारों जन आ तो धूम मचा देंगे, देखियो कितना मजा आएगा। और हाँ, बड़ा महंगा तेल मिला है मुझे, पूरे 2000 का।
क्या? दो हज़ार का? हाँ वो दे नहीं रहा था। बड़ी मुश्किल से मैंने दो हज़ार का नोट दिखाया, तब कहीं जाकर माना है। तो इसलिए तुम तीनों अब पाँच पाँच सौ लेते आना। नहीं तो मैं तेल लगाने नहीं दूँगा, साफ़ बता रहा हूँ भाई। ओके ओके, ठीक है, ले आएँगे। तो ठीक है, जल्दी करना, ज़्यादा देर ना लगाना। आज घर पे कोई नहीं है, जितना हो सके फ़ायदा उठाएँगे तेल का। चल ओके, मैं रखता हूँ, बाय। बिट्टू, बबलू और लक्की तीनों आंधी की तरह दीपू के घर में दस मिनट में पहुँच गए। आ जाओ आ जाओ, जल्दी से, चुप करके। किसी ने देखा तो नहीं तुम्हें आते हुए? नहीं नहीं, किसने देखना? हम तो आराम आराम से चोरी से आए हैं। अच्छा चलो अंदर आ जाओ फटाफट से। अच्छा सुन, वो बियर की बोतलें लाया है ना? हाँ हाँ ये रही। तू एसी ऑन कर बस। मैं बोतलें निकालता हूँ और तू शीशी निकाल। चारों जने जल्दी से ग्लास निकाले, बियर की बोतलें निकाली, एसी वेसी ऑन किया, टीवी पर गाने चलाए। वाह, पूरा माहौल बन रहा था इनका। लग रहा था कि आज तो खूब मस्ती होगी, खूब इंजॉय करेंगे ये सब आज। अरे दीपू यार, जल्दी कर, दिखा तो। कहाँ है वो शीशी? मैंने तो पहले कभी नहीं देखा sande ka tel. दिखा जल्दी यार, देरी ना कर। हाँ हाँ दिखाता हूँ दिखाता हूँ। पहले तुम तीनों ना पाँच पाँच सौ रुपये निकालो, फिर दिखाऊँगा। तीनों ने जल्दी से अपने पाँच पाँच सौ रुपये दीपू की हथेली में थमाए। और दीपू दीपू अपनी कमाई देखकर मन ही मन में बड़ा खुश हो रहा था। जल्दी से उसने नए नए करारे पाँच पाँच सौ के नोट अपनी जेब में डाले और, और दूसरी जेब से धीरे धीरे शीशी निकाली और लाकर टेबल पर सबके सामने इतराते हुए यूँ रखी जैसे कि कोई ट्रॉफी जीत कर लाया हो। बिट्टू ने जल्दी से शीशी उठाई और देखकर कहने लगा, अरे भाई ये तो सही माल है, इसे तो हम सब कम से कम एक महीना तो निकाल ही लेंगे ना। और इसे लगाते कैसे हैं तुझे पता है ना? ये ले लक्की, पहले तू लगा, तू हम सबसे बड़ा है ना, तो पहले तेरा हक बनता है, पहले तुझे ही लगानी चाहिए। नहीं नहीं, मैं क्यों लगाऊं भाई, ये बबलू लगा लेगा, इसकी दो तीन गर्लफ्रेंड है ना, तो इसे ज्यादा मालूम है इन चीजों का। अरे यार तुम सब ना फट्टू हो, लाओ मेरी तरफ, इसे मैं ही लाया हूं और पहले मैं ही लगाकर दिखाऊंगा।
दीपू बड़ी गर्मजोशी से उठा, शीशी खोली, हथेली पर तेल लगाकर बाकी तीनों साथियों को ज्ञान बांटने लगा। एक एक चीज़ बड़ी बारीकी से समझा रहा था वो। <laughs> अरे भाई, ये देख, ये देखा तेल का कमाल। अभी कुछ ही सेकंड हुए हैं और काम सेट हो गया है भाई का। देख, पूरा एकदम ऐसे है। अरे यही तो इस तेल की खासियत है कि इसकी दो बूंदें डालो और मुर्दे में भी जान डाल देता है ये तेल। चलो अब मेरी तरफ़ क्या देख रहे हो? तुम तीनों भी शुरू हो जाओ। लो पकड़ो शीशी। तीनों ने जल्दी से शीशी अपने हाथ में ली और शुरू हो गए। बस फिर क्या था? कुछ ही मिनटों में चारों जाने एक दूसरे की तरफ़ देख देख कर हंस रहे थे और अब सोचने लगे कि अब आगे क्या किया जाए। तेल ने तो अपना जलवा पूरा दिखा दिया था, अब इसका फ़ायदा भी तो उठाना था। अरे बबलू, वो फ़ोन पकड़ा, अभी को जुगाड़ करता हूँ, अब इतना महँगा तेल लगाया है तो इसका पूरा फ़ायदा ही उठाते हैं। बबलू ने झट से दीपू को फ़ोन दिया। दीपू ने नंबर मिलाया और अरे ये फ़ोन की रिंगटोन कैसी है? डोर बेल जैसी। अबे नहीं, फ़ोन की नहीं, सच में तेरे डोर की बेल बज रही है। हैं? ओहो, लगता है काम वाली होगी, उसे ऊपर से ही मना कर देता हूँ कि कल आ जाए। दीपू ने ऊपर से झाँक कर देखा, ओ भैंस, जल्दी जल्दी करो जल्दी, मम्मी आ गई है, साथ में मासी भी है, सामान उठाओ जल्दी से यहाँ पर, या, जल्दी, अरे जा जल्दी करो, ये सामान पकड़ो, ये ग्लास अंदर रख के फटाफट जल्दी कर, और यहाँ यहाँ कपड़ा लगा जल्दी से टेबल पे। सभी ने जल्दी जल्दी से सामान उठाया और सभी ने अपने अपनी पजामे और निकरे सेट की। लेकिन ये क्या, तेल का असर तो कुछ ज़्यादा ही हुआ था, जो कि साफ साफ निकर और पजामे से नज़र आ रहा था। ओ तेरी, अब क्या करें? इसका कोई इलाज नहीं है जिससे जल्दी जल्दी कुछ हो सके। हमें क्या मालूम दीपू, तू ही ज्ञान बांट रहा था बहुत, अब तू ही बता कि क्या करें, कैसे करें सही। और उधर माँ घंटी पे घंटी बजाई जा रही थी, बजाई जा रही थी। यार एक काम करो, तुम लोग ना सोफे पर बैठ जाओ, खड़े ना होना, खड़े हो जाओगे तो सब दिख जाएगा। और मुझे ये तकिया पकड़ाओ, मैं जाकर तब तक दरवाजा खोलूं, नहीं तो मम्मी घंटियाँ बजा बजा पूरे मोहल्ले को इकट्ठा कर लेगी। दीपू जल्दी से तकिया साथ लेकर दरवाजा खोलने गया। अरे दीपू, इतना समय क्यों लग गया दरवाजा खोलने में? सो रहे थे क्या? तभी तो तकिया भी साथ ले आए हो।
ओ हाँ माँ, जल्दी जल्दी मैं ना तकिया रखना ही भूल गया। अरे मासी, नमस्ते, आप भी आई हैं। मम्मी, आप इतनी जल्दी कैसे आ गई? आप तो देरी से आने वाली थी। हाँ तेरी मासी को यही मार्केट में कुछ काम था तो जल्दी निकल आए। अब हट भी जा रास्ते से कि यहीं खड़ा रखेगा। जैसे ही मम्मी अंदर गई तो बबलू, लक्की और बिट्टू को सोफे पर बैठा देख थोड़ा हैरान हुई। नमस्ते आंटी जी, नमस्ते नमस्ते। हाँ हाँ नमस्ते नमस्ते बेटा। अच्छा तो धमाल चौकड़ी इकट्ठा हुई है यहाँ पर, इसीलिए देर लगी दरवाज़ा खोलने में। चलो कोई बात नहीं बेटा, तुम सब इंजॉय करो, मैं और मासी दूसरे कमरे में जाके बैठ जाते हैं। माँ जैसे ही थोड़ा अंदर गई तो उनकी तेज नाक ने कुछ सूंघ लिया। कुछ स्मेल सी आ रही है। अरे दीपू, ये स्मेल किस चीज की आ रही है? हैं? स्मेल? कहीं मम्मी को बियर की स्मेल तो नहीं आ रही? अरे नहीं नहीं मम्मी, वो अभी एपी पी थी ना, उसकी स्मेल होगी शायद। लेकिन तभी मासी ने मम्मी के कान में कुछ कहा। मासी कुछ ज्यादा ही तजुर्बे वाली थी, उन्हें तो शायद पूरा ही ज्ञान था। जैसे ही मम्मी के कान में उन्होंने कुछ बताया तो मम्मी की आंखों की पुतलियां पूरी तरह फैल गईं और मुंह खुला का खुला रह गया। मम्मी ने कुछ देर देखने के बाद उन तीनों को सोफे पर बैठा देख बड़ा ही तंज कसते हुए बोली, क्यों बच्चों, तुम्हारे माँ बाप ने तुम्हें तमीज नहीं सिखाई? कोई बड़ा आए तो उसे बस बैठे बैठे यूं ही दूर से नमस्ते बोल देते हैं। क्या पास आकर मेरे पाँव नहीं छुओगे? ये सुनकर सबके रंग उड़ गए। अभी तो कुछ ज्यादा देर भी नहीं हुई थी, इसलिए तेल का असर अभी बाकी था। बच्चे तो यहाँ वहां बगले झांकने लगे। उठो, उठते क्यों नहीं? माँ एकदम से चिल्लाकर बोली तो तीनों डर के मारे एकदम से खड़े हो गए। बस फिर क्या था, माँ और मौसी को सब कुछ समझ आ गया और दीपू ने तकिया क्यों लिया था वो भी समझ में आ गया था। बस फिर क्या हुआ, वही जो हर माँ करती है, तीनों को घर पे डांट फटकार लगाकर भेजकर बाद में दीपू की खूब पिटाई हुई, वो भी लट पर sande ka tel लगाकर। दोस्तों, अगर ये फनी सी मजाक भरी कहानी आपको पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। मैं ऐसे ही फनी कहानियां आगे लाता रहूंगा और हमारा नया चैनल है उसे भी जाकर आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। तो जल्दी ही मिलते हैं एक नई कहानी के साथ। Bye bye.